हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का अर्धवार्षिक परीक्षा का हिंदी का पेपर फ्रेंड्स वायरल हो चुका है। प्रत्येक स्कूल में फ्रेंड्स यही पेपर आ रहा है। तो इस पेपर का फ्रेंड्स आप संपूर्ण हल देख के अब अर्धवार्षिक परीक्षा देने जाएं। फ्रेंड्स देखिए, आपका जो पेपर हुआ हिंदी का, उसमें टोटल पूर्णांक सत्तर नंबर का था और आपको जो समय दिया गया था दो घंटा तीस मिनट का दिया गया था। तो फ्रेंड्स देखिए, इसमें आपको बीस अंक का बहुविकल्पी प्रश्न है और खंड ख जो उसमें पचास अंक का वर्णनात्मक प्रश्न है। तो फ्रेंड्स इस पेपर को आप संपूर्ण हल करके ही आप अर्धवार्षिक परीक्षा देने जाएं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इस पेपर का संपूर्ण हल बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए खंड का स्टार्ट होता है जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे फ्रेंड्स? बीस रहेंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसका संपूर्ण हल फ्रेंड्स जरूर आप देखिएगा और वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स आपका पहला सवाल है कि हिंदी का प्रथम उपन्यास है। ऑप्शन है परीक्षा गुरु, गोदान, अलग अलग वैतरणी, कोई नहीं। तो फ्रेंड्स हिंदी का जो प्रथम उपन्यास है वो कौन सा है? परीक्षा गुरु है। तो इस प्रश्न का सही जवाब अ होगा। देखिए फ्रेंड्स ये पेपर आपके एक स्कूल में आ चुका है, एक स्टूडेंट ने ये पेपर दिया है, इसको आप हल करके जरूर जाइएगा। देखिए दूसरा नंबर का फ्रेंड्स क्या है आपका सवाल, श्री कृष्ण गीतावली की रचयिता हैं। ऑप्शन है तुलसीदास जी हैं, सूरदास, भूषण, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब अ वाला होगा, तुलसीदास। श्री कृष्ण गीतावली के रचयिता कौन है फ्रेंड्स? तुलसीदास जी हैं। तीसरा सवाल फ्रेंड्स क्या है आपका कि हिंदी का प्रथम कहानी है। ऑप्शन है कफन है, ममता है, इंदुमती है या कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब और स वाला सही होगा, इंदुमती। तो हिंदी का प्रथम कहानी कौन है फ्रेंड्स? इंदुमती है। आपका अगला सवाल है हिंदी साहित्य का इतिहास के लेखक हैं। ऑप्शन पहले देखिए फ्रेंड्स, हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, गुलाब राय या आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब होगा द कि हिंदी साहित्य का इतिहास का लेखक कौन है? आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी। ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए फ्रेंड्स अगला प्रश्न पांचवा नंबर का क्या है कि रस मीमांसा के रचनाकार है। अब बताना है फ्रेंड्स यहाँ पे कि जो रस मीमांसा है इसके रचनाकार कौन है। ऑप्शन है रामचंद्र शुक्ल, महावीर प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी या पंडित बालकृष्ण भट्ट। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि रस मीमांसा के रचनाकार जो है रामचंद्र शुक्ल है। इसका सही जवाब क्या होगा? अ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिएगा कि जयशंकर प्रसाद किस युग के लेखक हैं। ठीक है, ऑप्शन है शुक्ल युग, छायावाद युग, प्रगतिवाद युग या प्रयोगवाद युग। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा जो जयशंकर प्रसाद जी हैं एक छायावाद युग के लेखक है। तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला सवाल फ्रेंड्स सातवां नंबर का आपका क्या है कि ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचनाकार है, ठीक है। ऑप्शन देखिए फ्रेंड्स, मोहन राकेश, जयशंकर प्रसाद, लक्ष्मी नारायण मिश्र, उपेंद्र नाथ अश्क। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ध्रुव स्वामिनी नाटक के जो रचनाकार है जयशंकर प्रसाद जी हैं, तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल फ्रेंड्स आपका क्या है कि भारतीय संस्कृति के रचनाकार है, जो भारतीय संस्कृति के रचनाकार कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी या जयशंकर प्रसाद। तो फ्रेंड्स देखिए इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि भारतीय संस्कृति के रचनाकार जो हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। अगला फ्रेंड्स आपका है नौवां नंबर का कि अष्ट छाप का सर्वश्रेष्ठ कवि कौन है? तो आपको बताना है कि अष्ट छाप का सर्वश्रेष्ठ कवि कौन है। इसके ऑप्शन को देखते हैं फ्रेंड्स, चलिए ऑप्शन दिखाते हैं आपको। ऑप्शन फ्रेंड्स जब ध्यान से देखेंगे तो सूरदास, नंददास, परमानंद दास या कृष्णदास। इसका सही जवाब द वाला ऑप्शन करेक्ट करेक्ट हो जाएगा, कृष्णदास, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स दसवां नंबर का है कि रसखान हिंदी साहित्य के किस काल के कवि हैं? ऑप्शन है आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल या आधुनिक काल। तो फ्रेंड्स रसखान के बारे में याद रखिएगा कि रसखान जो हिंदी साहित्य के भक्ति काल के कवि हैं, तो इसका सही जवाब ब वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल फ्रेंड्स ग्यारहवां नंबर का है कि अपमान शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो फ्रेंड्स देखिए उपसर्ग का मतलब होता है जो शब्द लिखा होता है उसके प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है, तो अप जुड़ा है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? अ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बारहवां नंबर का कि राजा रानी में कौन सा समास है? तो फ्रेंड्स आप इसको ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन है कि द्वंद्व, द्विगु, कर्मधारय या बहुव्रीहि। तो देखिए राजा और रानी में फ्रेंड्स जब इस प्रकार से डैश रहता है तो उसमें आपका जो समास आता है द्वंद्व समास आता है, तो इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला सवाल फ्रेंड्स आपका है कि रात का तत्सम होगा, ठीक है, आपको बताना है कि जो रात है फ्रेंड्स उसका तत्सम होगा। तो फ्रेंड्स रात का ऑप्शन देखिए रात्रि, निशा, दिन या कोई नहीं। तो इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन करेक्ट होगा कि रात का तत्सम आपका रात्रि होता है। समझ में आ गया। अगला फ्रेंड्स सवाल आपका है कि गणेश का पर्यायवाची है, तो ऑप्शन देखिए महेश होगा, गणपति होगा, देवेश होगा या सुरेश। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ब वाला ऑप्शन कि गणपति होगा। तो गणेश का पर्यायवाची फ्रेंड्स क्या होगा? गणपति। अगला सवाल फ्रेंड्स है हास्य रस का अस्थायी भाव क्या है? ऑप्शन है हास्य होगा, शोक होगा, भय होगा या रौद्र होगा। तो फ्रेंड्स हास्य रस का स्थायी भाव हास्य होता है, जिसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला फ्रेंड्स प्रश्न देखिए आपका सोलहवां नंबर का क्या है हे खग मृग हे मधुकर होनी, तुम देखी सीता मृग नयनी में कौन सा रस है? ऑप्शन हास्य होगा, करुण होगा, नीर या रौद्र। देखिए फ्रेंड्स, इस जब इस वाक्य को पढ़ेंगे इसमें आपको दुख का महसूस होगा कि ये दुख दुख व्यक्त कर रहा है। हे खग मृग हे मधुकर होनी, तुम देखी सीता मृग नयनी, तो ये करुण रस होगा। कौन सा रस होगा फ्रेंड्स? इसमें करुण रस। अगला सवाल देखिए फ्रेंड्स, जहाँ उपमेय में उपमान का निषेध रहित अभेद आरोप किया जाता है वहाँ अलंकार होता है। ऑप्शन है रूपक, श्लेष, उत्प्रेक्षा या उपमा। इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि रूपक अलंकार है। तो जहाँ उपमेय में उपमान का निषेध रहित अभेद आरोप किया किया जाता है वहाँ पर रूपक आपका अलंकार होता है। देखिए रोला में कितने चरण होते हैं? तो फ्रेंड्स इसको कई बार आपको बताए भी थे कि रोला में कितने चरण होते हैं। तो कितने चरण होते हैं फ्रेंड्स? चार चरण होते हैं। अगला सवाल देखिए फ्रेंड्स, उन्नीस नंबर का है आपका कि सोरठा के प्रथम एवं तृतीय चरण में कितनी मात्राएं होती है? तो फ्रेंड्स जो सोरठा होता है उसका प्रथम और तृतीय जो चरण होता है उसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है। तो इसका ऑप्शन द। फ्रेंड्स आपका बीसवां नंबर का सवाल देखिए क्या है कि युष्मत का सप्तमी एक वचन का रूप लिखिए। ऑप्शन है तो ही होगा, तो होगा, त्वत होगा या ते होगा। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि युष्मत का सप्तमी एक वचन का रूप होता है तोई। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बीस बीस बहुविकल्पी आपके कंप्लीट होते हैं, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कुछ प्रश्न आपको बता देते हैं हल्का सा। देखिए यहाँ पे इस प्रश्न को थोड़ा सा आंसर आप करेक्ट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे चौथा नंबर का कि हिंदी साहित्य का इतिहास के लेखक है। यहाँ पे बताने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया फ्रेंड्स। इस प्रश्न का चौथा का आप ब वाला ऑप्शन करेक्ट कीजिए, ये गलत है ना, ये आप ब वाला करेक्ट कर लीजिएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आप नौवां नंबर का सवाल में जो बताए थे इसका ऑप्शन फ्रेंड्स आप थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिए। दो प्रश्न में हमसे मिस्टेक हो गया, इसका सही जवाब अ वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ये गलत है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न को आप सुधार लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे खंड ख के सभी प्रश्न दिखाते हैं, इसको हल करके पेपर में फ्रेंड्स जरूर जाइएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे खंड ख स्टार्ट करते हैं। अब देखिए क्या है, निम्न गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। देखिए कितने नंबर के, ये आठ नंबर का पूछेगा। अब फ्रेंड्स देखिए आपके क्या है पैराग्राफ, कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, यह केवल नीति एवं सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दीन दीन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि उसकी अच्छी होगी तो सहारा देने वाली सुदृढ़ बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर ले जाएगी। देखिए फ्रेंड्स आपका यह पैराग्राफ है, आपसे क्या करेगा, इस प्रकार से उसका गद्यांश लिखना रहेगा। रेखांकित अंश की व्याख्या कुसंग का व्यक्ति के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, इसके बारे में आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। आपका बाईसवां नंबर का देखिए फ्रेंड्स सवाल क्या है कि दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों को उत्तर दीजिए। देखिए छह नंबर का है। देखिए फ्रेंड्स इस प्रश्न को देख लीजिए। देखिए ये आपको क्या है पद्यांश, इसको पढ़ के उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखना है। फिर इसके साथ में रेखांकित अंश की आपको व्याख्या करना है। पद्यांश में जो मधुकर लिखा है उस शब्द के लिए प्रयुक्त क्या है, इसके बारे में आपको यहाँ से बताना है। फिर इसके बाद आपका तेईसवां नंबर का सवाल हल करके जाइएगा कि निम्न में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी अनुवाद कीजिए, जो छह नंबर का देखिए आपका आने वाला है, इसको आप पढ़िएगा, इसका हिंदी में अनुवाद करना है। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, ये पाँच नंबर का आएगा, इसे आपको अंजादित श्लोक एक याद होगा आपको, उसको लिखना है। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स प्रश्न क्या आपको याद करके जाना है कि निम्न लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनके प्रमुख रचनाओं का नाम लिखना है, जो पाँच नंबर का आएगा, ठीक है। अब क्या करना है आपको, राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद या भगवत शरण उपाध्याय, इन तीनों में से किसी एक के बारे में ही जीवन परिचय लिखना है। इसके अलावा प्रश्न को देख लीजिए फ्रेंड्स कि निम्न कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी किसी एक प्रमुख रचना का नाम लिखना है। देखिए कितने नंबर का है, पाँच नंबर का। ये आपका सूरदास, रसखान, राम नरेश राम नरेश त्रिपाठी, इन तीनों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखना है। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स आपका संस्कृत से जो प्रश्न है क्या है, निम्न में से किसी एक प्रश्न का उत्तर संस्कृत में लिखना है, जो कितने नंबर का रहेगा, दो नंबर का। आपको क ख ग इन सभी प्रश्नों को आप हल करके जरूर पेपर में जाइएगा। चलिए अगले प्रश्न को दिखा देते हैं। फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न क्या है कि निम्न विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। देखिए निबंध कितने नंबर का है, दस नंबर का रहेगा पेपर में ना। देखिए अब विज्ञान की देन, राष्ट्रीय एकता, बेरोजगारी की समस्या, इन तीनों में से किसी एक पर आपको निबंध लिखना रहेगा और लिखते हैं तो आपको दस नंबर मिलेगा। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न क्या है, पूछेगा कि एक दिन अवकाश हेतु अपने प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र लिखना है, जो कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का। इसे आप जरूर याद करके जाइएगा। अगला फ्रेंड्स है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का ही उत्तर देना है, कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का। मुक्तिदूत खंडकाव्य की कथा वस्तु संक्षेप में लिखना है। मुक्तिदूत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी का चरित्र चित्रण करना है। तो फ्रेंड्स देखिए आपको ये पूरा जो viral पेपर हुआ है अर्धवार्षिक का, हिंदी का पेपर आप सभी को बता चुके हैं, ये जरूर आप हल करके जरूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।